Desi seasoning channel को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को प्रेस करें for latest updates. Hello friends, welcome to our cooking channel Desi seasoning. आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही यम्मी सा रेसिपी बनाने वाली हूँ। So let's begin. आज हम बनाने वाले हैं Diwali special snacks nimki. Nimki namak pare के नाम से भी बहुत फेमस है और ये चाय के साथ बहुत ही यम्मी लगता है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना वक्त गवाए बनाना स्टार्ट करते हैं Diwali special snacks nimki. यहाँ पे मैंने एक बोल में दो कप मैदा लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून अजवाइन, साथ ही साथ वन टीस्पून कलौंजी भी ऐड कर देंगे। वन टीस्पून नमक ऐड कर दिया। अब इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। अब इसमें one tablespoon refine oil add कर देंगे। अब मैदा में बिना पानी मिलाए इसे इसी तरह से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि रिफाइन ऑयल और सारे मसाले मैदे में बहुत अच्छी तरह से मिल जाए। अब मैदे में थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करते रहेंगे और मैदे को हमें गूंथते जाना है। इसमें एक ही बार में पानी ऐड ना करें, थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करें और इसे गूंथते जाए और इसका एक हमें सॉफ्ट एक डो प्रिपेयर कर लेना है। ये देखिए हमारा डो बिल्कुल रेडी हो गया है। ये ज़्यादा गीला भी नहीं है और ज़्यादा हार्ड भी नहीं है, बिल्कुल सॉफ्ट है। अब इसे हमें पंद्रह मिनट्स के लिए ढक के रेस्ट होने देना है। पंद्रह मिनट हो चुका है। अब हम इस मैदे का थोड़े बड़े बड़े साइज़ के बॉल्स बना लेंगे। अब हमें मैदे को अच्छी तरह से बेल के इसे एक रोटी का शेप दे देना है। ज़्यादा पतला नहीं बेलिएगा, हल्का मोटा होना चाहिए। अगर बेलते टाइम अगर रोटी अगर चिपकने लगे तो आप थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हो। अब एक नाइफ़ की सहायता से रोटी को इस तरह से लंबा लंबा काट लेंगे। उसके बाद इसे कुछ इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। इसी तरह से हमें पूरे रोटी को इस तरह से काट लेना है। अब एक ड्राई प्लेट में ये पीसेस को हमें रख देना है। इसी तरह से हम पूरे रोटी को कट कर लेंगे। अब हम इसे डीप फ्राई करेंगे। अब हमने यहाँ पे कढ़ाई में nimki को फ्राई करने के लिए थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में रिफाइंड ऑयल ऐड कर दिया है। अब तेल को हमें अच्छी तरह से गर्म कर लेना है। तेल गर्म हुआ है या नहीं इसे चेक करने का एक बहुत इजी सा ट्रिक है। इस तेल में रोटी का छोटा सा टुकड़ा डाल के देख लेंगे। अगर ये ऊपर फ्लोट करने लगे तो समझ जाइएगा कि तेल जो है अच्छी तरह से गर्म हो गया है। अब फ्लेम को थोड़ा लो कर देंगे और इसमें एक एक करके सारे nimki हम डाल देंगे। इसे बैच वाइज ही फ्राई कीजिए, एक ही बार में सारे nimki फ्राई मत करें, इससे जो है nimki अच्छी तरह से फ्राई नहीं होगा। तो इसे बैच वाइज हम फ्राई कर रहे हैं।
अब फ्लेम को एडजस्ट करते हुए nimki को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। इसे चारों तरफ से इस तरह से फ्लिप कर करके फ्राई करते रहिए। इसे फ्राई होने में ज़्यादा टाइम लगता नहीं है, तो चारों तरफ से गोल्डन ब्राउन होना चाहिए और फ्लेम को हमें बीच बीच में एडजस्ट भी करते रहना है। nimki सारे हमारे फ्राई हो चुका है। इसे एक ड्राई प्लेट में उतार देंगे और सेम प्रोसेस को फॉलो करते हुए रिमेनिंग nimki को भी हमें डीप फ्राई कर लेना है। तो फ्रेंड्स, ये रहा हमारा आज का Diwali Special snacks nimki. आप इसे इस दिवाली में ज़रूर बनाएं। आप इसे अपने गेस्ट को भी सर्व करें। अगर आपको आज का हमारा ये रेसिपी अच्छा लगा हो तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आपका जो भी सजेशन हो इस डिश के रिगार्डिंग आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और इसी तरह के नए नए रेसिपीज़ जानने के लिए हमारे चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए बहुत जल्द मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।